Assalamu alaikum to all my beautiful students. So welcome back to your own platform of Journey to MBBS. Today is our third lecture about uh, gases exchange. So let's revise some previous topics. तो कल हमने थोड़ी सी बात कर ली थी gases एक्सचेंज के बारे में। उसमें कितने स्टेप्स हमारे इन्वॉल्व है? थ्री स्टेप्स इन्वॉल्व है। Alveolar membrane, basement membrane and endothelium membrane. ठीक है। अच्छा, और जिस गैस की सॉल्युबिलिटी पानी के अंदर ज़्यादा होगी इसका ट्रांसपोर्ट उतना ही ज़्यादा उतना ही तेज़ होगा। ठीक है, ये बात आप नोट कर लीजिएगा। तो उसके बाद हम आते हैं हमारी breathing में। Breathing के कितने फेजेस होते हैं? दो फेजेस होते हैं, इन्हेलेशन एंड एक्सहेलेशन। ठीक, इन्हेलेशन हमारे zero point two two second का होता है और एक्सहेलेशन ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड का होता है। तो हमारी इन्हेलेशन एंड एक्सहेलेशन बोथ, इन दोनों में कौन से स्ट्रक्चर इन्वॉल्व होते हैं? इन दोनों में हमारे तीन स्ट्रक्चर इन्वॉल्व होते हैं। Number one ribs, number two intercostal muscles, inter means between, costal means rib, और मसल मतलब रिब की मसल। ये हमारा स्टर्नम हो गया, ये हमारी रिब्स हो गई। ठीक है, अब ये जो रिब्स है ये तो हमारी हड्डियाँ हैं। ठीक है, हड्डियाँ खुद से मूव नहीं कर सकती, बोन्स हमारी खुद मूव नहीं कर सकती, तो ये दो बोन्स के बीच में ये इस तरह से मसल्स हो, होती हैं। ठीक है, उनको हम कहते हैं इंटरकॉस्टल मसल्स। ठीक है, और जो हमारा थर्ड है वो है डायाफ्राम। अब हम देख लेते हैं कि breathing के दौरान ये हमारी ये हमारा जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह से अपना मूवमेंट शो करती हैं। ठीक है, when we inhale, जब हमने एयर को इनहेल किया तो ये जो हमारे रिब्स हैं ये किस तरह की मूवमेंट शो करते हैं? U F O short form आप ये याद रख सकते हैं। ठीक है, U means upper and forward and outward, ऊपर की जानिब हो जाती है हमारी रिब्स, फॉरवर्ड हो जाती है एंड आउटवर्ड हो जाती है। ठीक है, और उसी दौरान इनहेलेशन के टाइम्स हमारी रिब्स क्या मूवमेंट शो करती है? डाउनवर्ड, डाउनवर्ड हो जाती है, फॉरवर्ड हो जाती है एंड आउटवर्ड हो जाती है। ठीक है, इंटरकॉस्टल मसल्स क्या शो करती है इनहेलेशन के दौरान? इंटरकॉस्टल मसल इनहेलेशन के दौरान फ्लैटर्ड हो जाती है। ठीक है, और एक्सहेलेशन के दौरान डोम शेप हो जाती है, रिलैक्स हो जाती है। ठीक है, और ये जो हमारा डायाफ्राम है, डायाफ्राम आपको याद होगा हमारे लंग्स के नीचे एक इस तरह का यूनिक स्ट्रक्चर था। यूनिक इसलिए क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ जो है हम हमारे कॉर्डेक्स में पाया जाता, वो सॉरी मैमल्स में पाया जाता है। ठीक है, तो डायाफ्राम क्या मूवमेंट शो करती है हमारी?
इनहेलेशन के दौरान डायाफ्राम जो है वो नीचे की तरफ हो जाती है, ठीक है, और जो एक्सहेलेशन के दौरान डायाफ्राम जो है ऊपर की जानिब हो जाती हैं। सो, अब हम अलग-अलग डिस्कस कर लेते हैं। व्हेन वी इनहेल, तो जब हम इनहेल करते हैं तब हमारी रिब्स क्या करती हैं, अपनी कैपेसिटी को बढ़ा देती हैं, इस तरह से खुल जाती हैं, ठीक है, ताकि अंदर स्पेस जो है अंदर वॉल्यूम ज़्यादा हो जाए। वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा, pressure will decrease, pressure decrease हो जाएगा तो अंदर एयर बाहर से आ सकेगी, ठीक है। और ये जो इंटरकॉस्टल मसल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, फ्लैटर हो जाते हैं और डायाफ्राम नीचे की तरफ होके जगह बना देता है, ठीक है। और जब व्हेन वी एक्सहेल तब क्या शो करते हैं हमारे स्ट्रक्चर्स, जब हम हवा को एक्सहेल करते हैं तो ये सब आपस में जो है आ, स्पेस को बहुत कम कर देते हैं, ठीक है। डायाफ्राम ऊपर की तरफ हो जाएगा, इंटरकॉस्टल मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी और जो हमारे ये रिब्स हैं ये बिल्कुल इस तरह करीब हो जाएंगे, ठीक है, ताकि जो स्पेस है वो कम हो जाए। जैसे ही स्पेस कम हो जाएगी अंदर तो प्रेशर विल इंक्रीज, ठीक है। तो जैसे ही प्रेशर अंदर इंक्रीज़ हो जाएगा जो, तो हमारी जो एयर है वो बाहर निकल जाएगी, ठीक है। आपको इन्हेलेशन और एक्सहेलेशन अच्छी तरह से समझ आ गई। अब ये डायग्राम आप देख सकते हैं, ठीक है। इस डायग्राम में क्या हो रहा है, इस डायग्राम में हम इनहेल कर रहे हैं तो आप ये लंग्स का साइज़ देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारे रिब्स और स्टर्नम वगैरह देख सकते हैं, तो किस तरह से ये अपना जो वॉल्यूम है वो बढ़ा रही हैं। जब हमने हवा को इनहेल किया तो हवा को इनहेल करने के बाद ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये अपना चारों तरफ ये चीज़ें, चारों तरफ से ये चीज़ें क्या कर रही है, वॉल्यूम को बढ़ाने में मदद दे रही है। डायाफ्राम ये नीचे की तरफ हो रहा है, ठीक है, यहाँ से ये रिब्स इस तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये लोग, वॉल्यूम को बढ़ा रहे हैं ताकि एयर यहाँ से अंदर आ सके, कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं अपनी। और यहाँ पे ये दूसरी डायग्राम आप देखें, ये वो एक्सहेल करने की डायग्राम है। व्हेन वी एक्सहेल तो ये क्या कर रहे हैं सारे स्ट्रक्चर्स हमारे, ये डायाफ्राम ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, रिब्स एंड स्टर्नम वगैरह सब आपस में स्पेस को कम कर रहे हैं। जैसे ही स्पेस अंदर कम हो गया तो प्रेशर इंक्रीज़ हो जाएगा और जो एयर है वो यहाँ से बाहर चली जाएगी, ठीक है। अब breathing दो तरह की होती है, एक नॉर्मल breathing होती है और एक कौन सी होती है, Forcefully Breathing, ठीक है। अब हम जो अब तक स्ट्रक्चर पढ़ते आए हैं वो नॉर्मल breathing में ये तीन स्ट्रक्चर इन्वॉल्व होते ही होते हैं, ठीक है। अभी अभी हमने पढ़ा है रिब्स, इंटरकॉस्टल मसल्स, ठीक है, और डायाफ्राम। लेकिन व्हेन वी फोर्सफुली ब्रीथ तब दो चीज़ें इसमें और प्लस हो जाएंगी, ठीक है। ये तीन तो हम हमारे जो है वो यूज़ हो ही रहे थे नॉर्मल breathing में, लेकिन वह जब भी हम फोर्सफुली breathing करेंगे तो ये दोनों चीज़ भी उसमें ऐड हो जाएंगी, ठीक है। अच्छा, अब एक मैं एग्जांपल आपको देती हूँ। ये चैप्टर ऐसा है कि इसको आप जितना मतलब पढ़ेंगे, जितना पढ़ लें, इस आपको इतनी आसानी से ये नहीं याद होने वाला जब तक आप प्रैक्टिकली इसको नहीं कर लेते, ठीक है। तो आप प्रैक्टिकली इनहेल करेंगे, एक्सहेल करेंगे तो आपको ये साथ साथ बिल्कुल अच्छी तरह से कॉन्सेप्ट सारे क्लियर होते जाएंगे। अब अगर हम फोर्सफुली एक्सहेल करते हैं, अगर आप करके देखिए, अगर आपने फोर्सफुली एक्सहेल किया तो जो <clears throat> आपका जो पेट है वो बिल्कुल अंदर हो जाएगा, ठीक है, कुछ टाइम के लिए जब तक आप एक्सहेल कर रहे हैं। तो जो पेट हमारा अंदर हो रहा है तो उसमें कौन सी मसल्स यूज़ हो रही है, एब्डोमिनल मसल्स भी यूज़ हो रही हैं उसमें, ठीक। तो Forcefully Breathing में दो एक्स्ट्रा मसल्स हमारी यूज़ होंगी उसमें। और जब हम फोर्सफुली ब्रीथ करेंगे तो आपको चेस्ट के पास थोड़ा सा पेन होगा। अब हम एक्सहेल कब कब करते हैं, बोलते वक्त, खाते वक्त, इन सब चीज़ों के टाइम हम क्या कर रहे होते हैं, हम एक्सहेल कर रहे होते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक टेबल नोट किया है जिसको हम कहते हैं Pulmonary Volumes And Capacities. यहाँ पे हम ये पढ़ेंगे कि हमारे लंग्स के अंदर कितनी वॉल्यूम होती है और Capacity कितनी होती है, ठीक है, और किस चीज़ को क्या कहते हैं। सबसे पहले हम जा, आ जाते हैं टाइडल वॉल्यूम पे। ये टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, जिसको हमने टी वी करके मेंशन किया हुआ है। टाइडल वॉल्यूम कहते हैं नॉर्मल ब्रीथ को, ठीक है। जो हमने नॉर्मल ब्रीथ किया, आप साथ साथ इनहेल और एक्सहेल करते जाएंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। अभी हमने इनहेल किया, ठीक है, नॉर्मल इनहेल किया हमने, फिर हमने नॉर्मल एक्सहेल कर दिया, ठीक है। तो जो हम नॉर्मल इनहेल और नॉर्मल एक्सहेल करते हैं तो उसमें 500 एम एल जो है हमारी एयर अंदर जाती है और बाहर आती है, ठीक है। इनहेल किया हमने, टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल, ठीक है, कितना किया, 500 एम एल। फिर हमने एक्सहेल किया, टाइडल वॉल्यूम एक्सहेल किया हमने, कितना किया, 500 एम एल, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे डेफिनेशन लिखी हुई है, volume of air inspired and expired during a normal respiration, volume of air renewed in the respiratory system during each breathing, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम किसे कहते हैं, बिल्कुल नॉर्मल breathing, ठीक है। 500 एम एल आपने इनहेल किया, 500 एम एल आपने एक्सहेल किया, उसको हमने क्या कह दिया, टाइडल वॉल्यूम। अब, अ, नंबर टू पे आ जाते हैं। नंबर टू है हमारा इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, मतलब I R V, complemental air, complemental मतलब एक्स्ट्रा, ठीक है। अब इसमें क्या कहा जा रहा है, इसमें कहा जा रहा है additional volume of air that can inspired by, ठीक है। इसमें ये कहा जा रहा है कि हमने इनहेल किया, ठीक है, हमने फोर्सफुली इनहेल किया, बहुत सारा हमने इनहेल किया, ठीक है। जैसे आपने नॉर्मल इनहेल किया 500 एम एल, ठीक है। अब आपको हवा के साथ बहुत अच्छी महक आई। अब आप क्या कर, करेंगे, आपने बहुत ज़्यादा और इनहेल कर लिया, ठीक है। जब आपने नॉर्मल इनहेल के बाद जब आपने और ज़्यादा इनहेल कर लिया तो उस इनहेलेशन को हम क्या कहेंगे, I R V, inspiratory reserve volume. और वो आप कितना कर सकते हैं, 2500 से 3000 तक, ठीक है। तो हैशटैग फोर्सफुली इंस्पायरेशन, इस, अ, इसमें क्या होगी, फोर्सफुली इंस्पायरेशन होगी और क्या होगी, एक्सहेलेशन नॉर्मल होगी, ठीक है। ये यहाँ पे आपको याद रखने की चीज़ है। I R V में हो क्या रहा है, I R V में हम क्या कर रहे हैं, जो हम इनहेल कर रहे हैं वो बहुत डीप इनहेल कर रहे हैं। हवा आपको अच्छी लगी, महक अच्छी लगी हवा में, जैसे परफ्यूम वगैरह की महक है, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा इनहेल कर लिया, इनहेल आपने बहुत डीप किया, लेकिन इस, इसमें एक्सहेल नॉर्मल होगी, ठीक है। एक्सहेल इसमें हम नॉर्मल करते हैं। अब आ जाते हैं नंबर थर्ड पे, ठीक है। इसमें क्या है, expiratory reserve volume, E R V जिसको हम कहते हैं, ठीक है। इसमें हमने क्या किया, additional volume of air that can expired by, by a forceful expiration. हमने क्या किया, अब ये जो हमने एक्स्ट्रा इनहेल किया है, इस एक्स्ट्रा इनहेल को हमने क्या किया, एक्सहेल कर दिया। अब जो हवा हमने अंदर ली है, इनहेल की है, अब उस हवा को हमने बाहर भी तो निकालना है, ठीक है। हमने उसको क्या किया, एक्सहेल कर दिया, फोर्सफुली एक्सहेल कर दिया। आप फोर्सफुली एक्सहेल करके, अ, देखें प्रैक्टिकली, ठीक है। अब हमने जो एक्सहेल किया है उसमें कितनी हवा बाहर आई है, अ, 1000 से 1100 तक, ठीक है। कितनी हवा बाहर आई है ये, ठीक। क्यों इतनी क्यों आई है, हमने जब फोर्सफुली इनहेल किया था, जब हमने बहुत डीप इनहेल किया था, तब तो हमने 2500 से 3000 तक इनहेल किया है, ठीक। और जब हमने एक्सहेल किया है तो हमने सिर्फ 1000 से 1100 तक एक्सहेल किया है। क्यों, बाकी की एयर हमारी कहाँ गई, बाकी की एयर हमारे जो एल्वियोलाई में रह जाती है हमेशा, उसको क्या कहते हैं, आर वी कहते हैं, रेजिडुअल वॉल्यूम, ठीक है। हमारे लंग्स में, हमारे एल्वियोलाई के अंदर हमेशा से कुछ हवा बाकी रह जाएगी, सारी हवा नहीं निकल जाती एक्सपायरेशन के दौरान, कुछ हवा हमारे लंग्स में हमेशा रहेगी, चाहे आप जितना भी फोर्सफुली, अ, एक्सपायरेशन क्यों ना कर लें, ठीक है। जितना आप चाहे फोर्सफुली एक्सहेल कर लें, लेकिन कुछ हवा आपके जो लंग्स में वो हमेशा रहेगी, ठीक है। और वो कितनी रहती है, 1100 से 1200 तक, ठीक है।
यहाँ पे ये जो हमारी आई आई I R V थी, इसमें हमने क्या किया, डीप इनहेल किया, नॉर्मल एक्सहेल किया, ठीक है। ये जो हमारी ई आर वी थी, इसमें हमने फोर्सफुली एक्सहेल किया लेकिन नॉर्मल इनहेल किया, ठीक है। और ये जो रेजिडुअल वॉल्यूम है आर वी, ये क्या होती है, ये वो एयर होती है जो हमारे लंग्स में एल्वियोलाई के अंदर मौजूद होती है हमेशा से, ठीक है। अच्छा, ये जो रेजिडुअल वॉल्यूम होती है, इससे हम एक और चीज़ भी देखते हैं। जब भी कोई बच्चा पैदा होता है, वो बच्चा आया कि पैदाइश से पहले उसकी डेथ हो चुकी थी या पैदाइश के बाद उसकी डेथ हुई है, वो हम पता कर सकते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम के ज़रिए। अगर उस बच्चे की डेथ पैदाइश के बाद हुई होगी तो उस बच्चे के लंग्स में रेजिडुअल वॉल्यूम प्रेजेंट होगी, ठीक। मतलब कैसे होगी, वो बच्चा दुनिया में आया, उसने इनहेल किया, ठीक है, उसने एयर को अंदर लिया, इनहेल किया, अब उसने एक्सहेल चाहे जितना भी किया हो लेकिन रेजिडुअल वॉल्यूम रह जाती है हमेशा एल्वियोलाई में, तो इसका मतलब बच्चे ने दुनिया में आके सांस ली है। और अगर बच्चा पैदाइश से पहले उसकी डेथ हुई है तो उसने एयर इनहेल नहीं की होगी, उसकी रेजिडुअल वॉल्यूम खाली होगी, ठीक है। क्यों खाली होगी, क्यों जब आ, बच्चा आ, दुनिया में आने से पहले फीटल स्टेज में हमारे लंग्स काम नहीं कर रहे होते, ठीक है। अच्छा, वो तो बच्चा किस तरह से ब्रीथ करता है, क्या होता है, वो सब हम पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में। अच्छा, एक और बात, हमारे लंग्स में जो कैपेसिटी होती है वो उसकी टोटल कैपेसिटी होती है फाइव थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड तक, ठीक है। कल हम आ, कुछ चार्ट देखेंगे, कुछ वो ग्राफ्स देखेंगे, उसके बाद आपकी जो मज़ीद कंफ्यूजन है वो बिल्कुल आपके वो डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है।